हम देखते हैं भारतीय संविदा अधिनियम 1872 का सांविधिक उपबंध। तो भारतीय संविदा अधिनियम 1872 1872 का अधिनियम संख्यांक 9 इसके अधिनियमन की तारीख है 25 अप्रैल 1872। भारतीय संविदा अधिनियम की उद्देशिका है संविदाओं से संबंधित विधि के कतिपय भागों को परिभाषित और संशोधित करना समीचीन है, अतः एतद्द्वारा यह निम्नलिखित रूप में अधिनियमित किया जाता है। प्रारंभिक है, इसमें दो धाराएँ हैं, धारा एक और दो। धारा एक जो है वो संक्षिप्त नाम बताती है कि यह अधिनियम भारतीय संविदा अधिनियम 1872 कहा जा सकेगा और इसका विस्तार और प्रारंभ, इसका विस्तार संपूर्ण भारत पर है। यह 1872 के सितंबर के प्रथम दिन प्रवृत्त होगी, तो 1 सितंबर 1872 को यह प्रवर्तन की तारीख है। व्यावृत्ति, इसमें अंतर्विष्ट कोई भी बात एतद द्वारा अभिव्यक्त रूप से निरसित न किए गए किसी स्टेच्यूट, अधिनियम या विनियम के उपबंधों, व्यापार की किसी प्रथा या रूढ़ि पर अथवा किसी संविदा की किसी प्रसंगति पर जो इस अधिनियम के उपबंधों के असंगत न हो, प्रभाव न डालेगी। धारा दो, निर्वचन खंड। तो इस अधिनियम में निम्नलिखित शब्दों और पदों के निम्नलिखित भाव में प्रयोग किया जाएगा जब तक कि संदर्भ से तत्प्रतिकूल आशय प्रतीत न हो। टू ए, जबकि एक व्यक्ति किसी बात को करने या करने से प्रविरत रहने के लिए अपनी रजामंदी किसी अन्य व्यक्ति को इस दृष्टि से संज्ञापित करता है कि ऐसे कार्य या प्रवृत्ति के प्रति उस अन्य की अनुमति अभिप्राप्त करे, तब वह प्रस्थापना कह, कहा जाता है। तो इस प्रकार प्रस्थापना जो है उसकी परिभाषा दी हुई है टू ए में। अब टू बी देखते हैं कि जबकि वह व्यक्ति जिससे प्रस्थापना की जाती है उसके प्रति अपनी अनुमति संज्ञापित करता है, तब वह प्रस्थापना प्रतिग्रहित हुई कही जाती है। प्रस्थापना प्रतिग्रहित हो जाने पर वचन हो जाती है। तो यहाँ वचन की परिभाषा दी गई है। अब देखते हैं टू सी कि प्रस्थापना करने वाला व्यक्ति वचनदाता कहलाता है और प्रस्थापना प्रतिग्रहित करने वाला व्यक्ति जो है वो वचन ग्रहीता कहलाता है। तो वचनदाता और वचन ग्रहीता की परिभाषा दी गई है टू सी में। अब टू डी देखते हैं कि जबकि वचनदाता की वा, वांछा पर वचन ग्रहीता या कोई अन्य व्यक्ति कुछ कार्य कुछ कर चुका है या करने से विरत रहा है या करता है या करने से प्रवृत्त रहता है या करने का या करने से प्रवृत्त रहने का वचन देता है, तब ऐसा कार्य जो है या प्रवृत्ति या वचन उस वचन के लिए प्रतिफल कहा जाता है। तो यहाँ पे प्रतिफल की परिभाषा दी गई है। टू ई देखते हैं कि हर एक वचन और ऐसे वचनों का हर एक संवर्ग जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल हो करार होते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि वचन या वचनों का जो वर्ग होगा या संवर्ग होगा वो अगर एक दूसरे के लिए प्रतिफल हैं तो यहाँ पे ये करार बन जाता है, एग्रीमेंट बन जाता है। टू एफ वे वचनों जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल या प्रतिफल का भाग हो व्यतिकारी वचन कहलाते हैं। तो व्यतिकर वचन की परिभाषा दी गई है। जी, टू एच, टू आई और टू जे। तो देखिए कि टू जी में बदलता है कि वह करार जो विधितः प्रवर्तनीय न हो शून्य होता है। तो ये शून्य करार की परिभाषा मानी जा सकती है इसको कि वह करार जो विधितः प्रवर्तनीय ना हो वो शून्य होता है। और उसके बाद टू एच में दिया हुआ है कि वह करार जो विधितः प्रवर्तनीय हो संविदा हो जाता है। तो जिन करारों का आप विधि द्वारा प्रवर्तन करा सकते हैं वो संविदाएँ होंगी। अब टू आई में बोला है कि वह करार जो उसके पक्षकारों में से एक या अधिक के विकल्प पर विधि द्वारा प्रवर्तनीय हो किंतु अन्य पक्षकार या पक्षकारों के विकल्प पर नहीं, तो यहाँ पे शून्यकरणीय संविदा होता है, वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट। टू एच में दिया हुआ है कि जो संविदा विधितः प्रवर्तनीय नहीं रह जाती है वह तब शून्य हो जाती है जब वह प्रवर्तनीय नहीं रह जाती है। तो ये शून्य संविदा की परिभाषा दी हुई है टू जे में।